नमस्ते फ्रेंड्स, मेरा नाम लक्ष्मीकांत है और मैं एक एनजीओ कंसल्टेंट हूँ। और आज के हम इस वीडियो में देखेंगे कि आपको अगर नीति आयोग में अगर रजिस्ट्रेशन करना है तो उसके लिए कौन सी डॉक्यूमेंट्स और कौन सी इन्फॉर्मेशन की हमें ज़रूरत पड़ेगी। ओके फ्रेंड्स, अगर आप खुद कीजिए रजिस्ट्रेशन और खुद भी कर सकते हैं, आपको किसी की मदद या हेल्प नहीं कोई लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो देखिए आपको क्या करना है। देखिए यहाँ पे पहला तो आपको क्या करना है, संस्था का पैन नंबर, पैन नंबर आपके पास होना चाहिए और रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए अगर सोसाइटी है तो। ट्रस्ट है तो ट्रस्ट के केस में तो सर्टिफिकेट रहता नहीं है, इसलिए आप छोड़ दीजिए, ट्रस्ट डीडी हमें चाहिए। उसके साथ है trust full address with pin code, क्योंकि वहाँ पे आपका जो रजिस्टर्ड एड्रेस है संस्था का वो वहाँ पे डालना पड़ता है विथ पिन कोड के साथ। ओके, तो एक इन्फॉर्मेशन आपके पास होनी चाहिए जब आप नीति आयोग के लिए अप्लाई करते हैं। उसके बाद है trust email address and website address. जब आप अकाउंट क्रिएट करते हैं इसके वेबसाइट के ऊपर तो वहाँ पे एक ईमेल एड्रेस और मोबाइल नंबर डालना पड़ता है, जिसके ऊपर एक ओटीपी आता है और जैसे ही हम वेरीफाई करते हैं तो बाद में जब भी हम कम्युनिकेशन करते हैं डिपार्टमेंट हमसे उसी में ईमेल आईडी के ऊपर कम्युनिकेशन करता है, इसलिए ईमेल एड्रेस जो चालू है वही डालना है हमें। ओके, अगर हमारे संस्था के अगर कोई वेबसाइट एड्रेस है तो वो भी हम डाल सकते हैं। उसके बाद है trust committee members Aadhaar and PAN card. वहाँ पे जो नाम डालना पड़ता है ना फ्रेंड्स, वो आधार कार्ड के ऊपर जो नाम है या फिर पैन कार्ड पे जो नाम है वही डालना पड़ता है। अगर हम गलत डालेंगे तो फॉर्म आगे सबमिट नहीं होता, इसलिए जब भी आप नीति आयोग में रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करते हैं तो सारे कमेटी मेंबर्स के क्या कीजिए, आप आधार कार्ड की कॉपी ले लीजिए और पैन कार्ड की कॉपी ले लीजिए। ओके, उसके बाद आता है ट्रस्ट कमेटी मेंबर्स डिटेल्स। अभी देखिए यहाँ पे डिटेल्स क्या है, तो यहाँ पे डिटेल्स में लेना है उनका ईमेल एड्रेस, उनका मोबाइल नंबर, ये दो चीज़ें लेनी है। उसके साथ ही वो लोग, वो सदस्य हमारे संस्था में कब से काम कर रहे हैं या फिर हमारे संस्था में कब से सदस्य हैं, वो डिटेल्स वहाँ पे डेट ऑफ ज्वाइनिंग की डालनी पड़ती है। ओके, उसके बाद चीफ फंक्शनरी की डिटेल्स डालना पड़ता है, क्योंकि हमारे जितने भी कमेटी मेंबर्स हैं उनमें से हमें एक चीफ फंक्शनरी अपॉइंट करना पड़ता है कि जो संस्था के बिहाफ पे सारे डॉक्यूमेंट्स के ऊपर साइन करेगा। ओके, तो उसका क्या लगेगा हमें, उसका क्या लगेगा, फुल नेम लगेगा, वहाँ पे डालना ही पड़ेगा, उसका एड्रेस लगेगा खुद का, उसके साथ उसका pin code, email address, mobile number वहाँ पे डालना पड़ता है। ओके, उसके साथ ही details of fund received from government. अगर आपकी संस्था को कहीं से अगर फंड मिलता है गवर्नमेंट डिपार्टमेंट से तो उसकी डिटेल्स वहाँ पे देनी पड़ती है। अगर गवर्नमेंट से मिलता है तो तीन फाइनेंशियल ईयर की डिटेल्स देनी पड़ती है। अगर अभी कौन सा फाइनेंशियल ईयर चालू है, बीस इक्कीस। ओके, बीस इक्कीस, तो अठारह उन्नीस, सत्रह अठारह और सोलह सत्रह का डिटेल्स आपको डालना है वहाँ पे। ओके, उसके साथ है annual report, activity report and bylaws copy. अभी देखिए ये रिपोर्ट तो वहाँ पे सबमिट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन इसके आधार पर हम वहाँ पे हमारी एक्टिविटी डाल सकते हैं। ओके, एक तो एक्टिविटी परफॉर्म्ड और जो हम परफॉर्म करना चाहते हैं वो दोनों हम वहाँ पे डालते हैं। ओके, जैसे एजुकेशन है या फिर एजुकेशन से रिलेटेड कोई भी सर्विस यानी पब्लिक चैरिटेबल एक्टिविटी करते हैं तो वहाँ पे डालनी है हमें। ओके, इस वीडियो में मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी हैं कि नीति आयोग में रजिस्ट्रेशन करने के लिए कौन से डॉक्यूमेंट्स लगते हैं। फिर भी आपको कहीं भी डाउट है तो मुझे कॉल कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे मेरा नंबर दे दिया है, ईमेल एड्रेस भी मैंने यहाँ पे मेरा दे दिया है। ओके, और इसके साथ ही मैं एनजीओ को बहुत सारी सर्विसेज प्रोवाइड करता हूँ, जैसे कि twelve registration, A T G registration, F C R registration. अगर आप रजिस्ट्रेशन चाहते हैं तो मुझसे कॉल कीजिए, मैं कम से कम फ़ी में आपको ये सारी सर्विसेज प्रोवाइड करूँगा। उसके साथ ही मैं अच्छी तरह से आपको गाइड भी कर सकता हूँ अगर आप सर्विसेज लेना चाहते हैं तो। अगर नहीं लेना चाहते हैं तो कम से कम चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि सारी नॉलेज आपको फ्री में टाइम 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 पर मिल सके। ओके, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।